है गाइस, जय Hind, welcome to my YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज दोस्तों हम लोग एक्सेल्स में कुछ विशेष टॉपिक के बारे में जानने वाले हैं। अगर टॉपिक अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं एक्सेल्स का वो टॉपिक कौन सा है। तो यहाँ पे जाते हैं स्टार्ट बटन में और एक्सेल पे हम यहाँ क्लिक करते हैं। दोस्तों एक्सेल्स मेरे स्क्रीन पे कुछ ऐसा खुल करके आ जाएगा। यहाँ से दोस्तों हम इसको कट कर लेते हैं और यहाँ से ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हैं। यहाँ से ब्लैंक डॉक्यूमेंट लेंगे दोस्तों, मेरे पास एक सादा पेज यहाँ पे एक्सेल्स का मिल जाएगा और इसमें आज हम लोग कुछ फार्मूलाज के बारे में जानने वाले हैं जो कंडीशंस के रूप में होता है। दोस्तों आज हम इसमें बहुत सारे कंडीशंस लगाने वाले हैं। सबसे पहला कंडीशंस ये होगा कि इस पेज में हम जो है कि 1000 से लेकर के और 5000 तक ही वर्ड को टाइप कर सके। ये मेरा पहला कंडीशन है। हम कुछ ऐसा सेटिंग करें कि 1000 से लेकर के 5000 नंबर तक ही इसमें टाइप हो पाए। दोस्तों उससे अगर कोई ज़्यादा या कम वर्ड टाइप करता है तो वो टाइप ही ना हो। तो ये मेरा पहला कंडीशन होगा। दूसरा कंडीशन दोस्तों मेरा ये होगा कि कुछ एरिया को जिस एरिया में हम लिखने वाले हैं तो अगर मेरा जो ब्लैंक एरिया है उस ब्लैंक एरिया का कलर कुछ दूसरा रहे और जब उसमें हम नंबर टाइप कर दें या फिर मैं टेक्स्ट कुछ भी टाइप कर दूं तो उसका कलर ऑटो चेंज हो जाए, मतलब ऑटोमेटिक चेंज हो जाए। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है दोस्तों आज जो सीखने वाले हैं। तो हम इतना कंडीशंस लगा करके आपको सिखाएंगे। सबसे पहले हम क्या करते हैं दोस्तों, एरिया को सेलेक्ट करते हैं। तो हम कंट्रोल ए बटन प्रेस करते हैं, इससे मेरा टोटल एरिया सेलेक्ट हो जाता है। अगर दोस्तों आपको एरिया सेलेक्ट करना हो तो यहाँ से भी आपको ऑप्शंस दिए जाते हैं, या फाइंड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सेलेक्ट पे आप क्लिक करेंगे तो ये आपका एरिया सेलेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों जितना एरिया में मुझे ये कंडीशंस लगाने होते हैं या फिर माउस से पॉइंटर से भी आप यहाँ से ऐसे खींच करके एरिया को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको जितना एरिया में ये कंडीशंस लगाने होते हैं उस एरिया को आप परफेक्ट तरीका से सेलेक्ट कर ले। तो दोस्तों माउस से ही लेफ्ट क्लिक के साथ में इतना एरिया को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद जाना है आपको डाटा ऑप्शंस में। यहाँ पे आपको एक डाटा का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे जाना है। डाटा में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ ऑप्शन दिखाई देगा डाटा वैलिडेशन। यहाँ पे आपको जाना है डाटा वैलिडेशन पे। डाटा वैलिडेशन पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ से आपको जाना है होल नंबर पे, तो आप होल नंबर को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से डाटा को सेलेक्ट करेंगे आप बिटवीन, क्योंकि हम 1000 से 5000 के बीच का ये आ, कंडीशंस लगाने वाले हैं। तो हम बिटवीन सेलेक्ट कर लिए। मिनिमम प्राइस मुझे, मिनिमम जो आ, आपका नंबर है वो हम 1000 डालते हैं और मैक्सिमम नंबर है वो हम 5000 डालते हैं, 5000, और यहाँ से कर लेते हैं ओके। अब दोस्तों जो ये सेलेक्टेड एरिया है उसमें 1000 से 5000 तक के ही नंबर्स लिख पा रहा होगा, यानी जो भी हम नंबर टाइप करेंगे, जैसे मैं 4 टाइप कर रहा हूँ तो देखिए दोस्तों क्या इन्फॉर्मेशन दे रहा है, ये वैल्यू एक्सेप्टेड नहीं है। अगर आप इसी में 1000 टाइप करते हैं तो देखिए दोस्तों ये वैल्यू आपका एक्सेप्टेबल है, ये एक्सेप्ट हो गया, 5000 एक्सेप्ट हो गया। अगर हम वही 6000 रुपया डाल रहे हैं, यानी 6000 अमाउंट डाल रहे हैं, तो इंटर करेंगे तो ये एक्सेप्टेबल नहीं है। तो ये पहला कंडीशन तो आपका काम करने लगा। अब दूसरा कंडीशन दोस्तों मेरा ये रहेगा कि ये जो लिख रहे हैं नॉर्मली लिखा रहा है, हम सोच रहे हैं कि इसका ब्लैंक का जो है डिज़ाइन अलग रहे और जो नंबर उसमें टाइप कर ले उसका डिज़ाइन अलग हो जाए। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, फिर से जितना एरिया में ये लगाना है माउस की मदद से उस एरिया को हमको सेलेक्ट करना होगा। तो दोस्तों हम इस एरिया को सेलेक्ट कर लिए और हम चले जाते हैं यहाँ से होम ऑप्शन पे। होम में जाने के बाद यहाँ से एक conditional formatting का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों conditional formatting में क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको एक न्यू रूल्स का ऑप्शन दिखाई देगा। इस न्यू रूल्स पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके स्क्रीन पे दिखाई देने लगेगा। अब यहाँ से आपको जाना है format only cell that content पे। इस ऑप्शन में जाएंगे। हालांकि सब ऑप्शंस में कुछ ना कुछ कंडीशंस है जो आप मेरे अगले वीडियो में देखिएगा। एक ही वीडियो में हम सारे को कवर नहीं कर पाएंगे दोस्तों। आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह का एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। यहाँ से दोस्तों हम फॉर्मेट ओनली सेल कंटेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम क्लिक करते हैं नो ब्लैंक। अगर ब्लैंक नहीं रहे तो, जैसे कि मान लिया जाए कुछ लिखा रहे उसका अलग रहे और ब्लैंक मतलब नो ब्लैंक रहे, नहीं ब्लैंक रहे, और यह है अगर ब्लैंक रहे तो ब्लैंक रहे तो हम क्या लगाना चाहते हैं, तो यहाँ से पहले हम ब्लैंक पे लगा देते हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम ब्लैंक को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको फॉर्मेट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो हम यहाँ से फॉर्मेट पे क्लिक करते हैं। तो फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे तो एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स आपको दिखाई देगा। अब यहाँ से दोस्तों हम चाहते हैं कि एरिया ब्लैंक रहे तो उसमें क्या-क्या डिज़ाइन रहे, तो यहाँ से हम फॉन्ट नॉर्मल रखते हैं। बॉर्डर में हम चारों तरफ से बॉर्डर दे देते हैं दोस्तों, बॉर्डर ये शो करने लगेगा आपको। और फिल में जाते हैं और फिल में कलर हम एक नॉर्मल सा कोई कलर रख लेते हैं, जैसे ये वाला कलर, जैसा कि आप सेलेक्टेड कलर में भी आप देख पा रहे होंगे, वही कलर हम एक रख लेते हैं नॉर्मल सा ये वाला, और इसको हम कर देते हैं दोस्तों ओके, और यहाँ से भी कर देते हैं ओके। अब दोस्तों ब्लैंकेट एरिया अगर रहेगा आपका तो इस कलर में ही आपको एक बॉर्डर के साथ में दिखाई देगा जब तक एरिया ब्लैंक है। और ये जब लिखिएगा तो भी आपको यहाँ से तो नंबर्स पे मैंने ये अप्लाई किया है दोस्तों, नंबर्स जैसे हम टाइप करेंगे जैसे तो ये नॉर्मली ये वाइट हो जाएगा, ठीक है, ये वाला डिज़ाइन। अगर जो नंबर मेरा टाइप होने वाला नहीं है तो वो कंडीशंस का नंबर टाइप ही नहीं होगा। तो जैसे हम 5000 यहाँ पे टाइप कर रहे हैं तो ये नंबर वाइट हो जा रहा है। हम वाइट को अलग कलर करना चाहते हैं तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, हम इसको कंट्रोल जेड करते हैं और फिर से हम उसी एरिया को दोस्तों सेलेक्ट करते हैं जितना एरिया मेरा सेलेक्शन था। सेलेक्ट करने के बाद फिर से जाते हैं होम पे और यहाँ जाते हैं conditional formatting पे, न्यू रूल्स पे जाते हैं और यहाँ से फॉर्मेट वाले सेल्स डेट कंटेंट पे क्लिक करते हैं और यहाँ से क्लिक करते हैं अब की बार नो ब्लैंक। अगर ब्लैंक नहीं रहे तो क्या होगा, तो ब्लैंक नहीं रहे तो फॉर्मेट पे जाएंगे, इसका फॉन्ट जो होगा वो आपका बोल्ड हो जाएगा, यानी जो लिखेंगे वो बोल्ड में होगा। बॉर्डर जो है वो चारों तरफ से बॉर्डर रहेगा मेरा अवेलेबल, तो चारों तरफ से बॉर्डर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद फिल में जाएंगे तो फिल का कलर जो है वो फिल इफेक्ट में जा करके थोड़ा सा हम चेंजिंग कर लेते हैं, यहाँ से टू कलर कर लेते हैं। फर्स्ट कलर हम एक रेड रख लेते हैं और दूसरा कलर हम यहाँ से येलो टाइप का रख लेते हैं और दोनों का मिक्सअप कुछ हम कुछ इस तरह का कर लेते हैं दोस्तों।
ये वाला डिज़ाइन इसको सेलेक्ट करते हैं और इसको करते हैं ओके। देखते हैं ये अच्छा लग रहा है नहीं, ये अच्छा नहीं लग रहा है। हम इसमें थोड़ा सा और चेंजिंग करते हैं, यहाँ से हल्का रेड कर लेते हैं, ओके करते हैं। तो ये डिज़ाइन आपका दिखा रहा है। अगर आपको कलर सही लग रहा है, जो मिक्सिंग का कलर है, तो आप रखिए, अदरवाइज़ आप नॉर्मली चेंज भी कर सकते हैं दोस्तों, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये डिज़ाइन कुछ इस तरह का हम कर लेते हैं। इसमें हल्का सा रेड को और कम कर लेते हैं ताकि मेरा परफेक्टली वर्ड दिखाई देने लगे। तो हम ये हल्का सा ये कर लेते हैं, ओके करते हैं। तो ये डिज़ाइन आपका रहेगा, हम करते हैं ओके। और ये डिज़ाइन जैसे देखिए दोस्तों, जब लिखा हुआ वर्ड आपका नो ब्लैंक रहेगा, यानी लिखा हुआ रहेगा, तो इस डिज़ाइन में आपका वर्ड शो करेगा। हम यहाँ से करते हैं ओके। अब ये नंबर्स हम इसमें अगर दोस्तों टाइप करते हैं, जैसे मान लिया हम पाँच हज़ार ही टाइप किए, इंटर किए, तो ये कलर दोस्तों देखिए कुछ इस तरह का आपका चेंज हो जाएगा। एक हज़ार टाइप किए ऐसा हो जाएगा। अगर वही हम पाँच हज़ार से ज़्यादा टाइप करेंगे तो ये एक्सेप्टेड ही नहीं लेगा। दोस्तों इसमें तीन कंडीशंस आपके वर्क कर रहे हैं। उसी तरह हम नम, आ, कम नंबर भी लिख रहे हैं तो ये एक्सेप्टेड नहीं ले रहा है। तो इसके लिए आपको एक हज़ार से ज़्यादा नंबर या आप पाँच सौ पाँच हज़ार से आपको कम नंबर ही टाइप करने होंगे, तभी जा कर के दोस्तों ये एक्सेप्टेड आपका ले सकता है। तो इस तरह से हम यहाँ पे टाइप करेंगे, जैसे छः हज़ार से ज़्यादा टाइप कर रहे हैं एक्सेप्टेड नहीं ले रहा है। वही हम यहाँ पे अगर टाइप कर रहे हैं पंद्रह सौ या पैंतालीस सौ कुछ भी, तो ये एक्सेप्टेड ले ले रहा है। तो दोस्तों इस तरह से मैंने तीन कंडीशंस आपको यहाँ पे फॉलो करके बताया कि एक्सेल्स में ये कंडीशंस कैसे लगाएंगे। दोस्तों अब बात आती है कि इस कंडीशन में अगर एडिटिंग करना होता है, जैसे ये कलर्स आपको पसंद नहीं है, तो एडिटिंग करने के लिए पूरा हम एक बार सेलेक्ट करते हैं। हम दोनों बता दूंगा कि हम एडिटिंग भी कर सकते हैं या फिर ये डिज़ाइन आपको पसंद नहीं आया तो इसे हम हटा भी सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद conditional formatting में जाएंगे, फिर से यहाँ से मैनेज रूल्स पे जाएंगे। अगर मुझे नहीं रखना होता है दोस्तों तो हम यहाँ से सेलेक्ट करके डिलीट रूल्स करेंगे। अगर एडिट करना होता है तो सेलेक्ट करके एडिट रूल्स करेंगे और यहाँ पे फॉर्मेट में जाएंगे और जो डिज़ाइन फिर से मुझे कलर्स वगैरह लेने हैं वो ले करके हम ओके करेंगे, डिज़ाइन आपका एडिट हो जाएगा। तो एडिट करना तो अपने आसानी से सीख लिया, यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, डिलीट करेंगे, ख़त्म हो जाएगा। और एडिट करना होगा तो एडिट रूल्स में जाएंगे और यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, जो कलर आपको फॉर्मेट में जा करके रखना होता है वो कलर आप यहाँ से एक्सेप्टेड करके ओके करेंगे दोस्तों, और ओके करेंगे तो उसी कलर में आपका फिर से यहाँ से लागू हो जाएगा। तो ये कंडीशन तो आपने एडिट और डिलीट करना सीख लिया। अब ये पाँच हज़ार वाला कंडीशन हटाना और लगाना सीख लेते हैं, ये जो एक हज़ार से पाँच हज़ार है। तो फिर से हम उसी एरिया को दोस्तों सेलेक्ट कर लेते हैं जिस एरिया में मैंने इस कंडीशंस को लगाया है। उसके बाद फिर से डाटा में जाते हैं, फिर डाटा में जाने के बाद डाटा वैलिडेशन में जाएंगे और यहाँ से यस बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों हम क्लियर ऑल बटन पे क्लिक कर लेंगे। अगर दोस्तों कंडीशन को एक्सटेंड वगैरह करना है तो हम यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, जैसे मुझे एक से ही लगाना है तो एक से पाँच हज़ार कर दिए तो एक्सटेंड भी कर सकते हैं। अगर परमानेंटली हटा ही देना होता है तो हम यहाँ से क्लियर ऑल भी क्लिक करके ओके कर देंगे। अब ऑल टाइप्स डाटा और नंबर्स यहाँ पे एक्सेप्टेबल हो गए। अब किसी भी टाइप का नंबर्स और डाटा को आप आसानी से लिख पाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग कंडीशंस को लगा भी सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं और हटा भी सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और प्लीज़ मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि इस तरह का एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे और आपकी एजुकेशन तरक्की करती रहे। फिर मिलेंगे दोस्तों किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, have a nice day, bye bye, thank you.